अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम Grouptheory का lecture नंबर 14 करेंगे। तो लेक्चर शुरू करने से पहले जो स्टूडेंट्स मेरे चैनल पे न्यू हैं या जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना लेक्चर। आज हम एग्जाम्पल नंबर 4 देखेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर 4 है हमारे पास, लेट जी कोई सा एक सेट है, ठीक है, उस सेट के एलिमेंट्स हैं 0 1 2 3 4। लेकिन आपने गौर किया होगा इसके ऊपर बार लगी है, हर एलिमेंट के ऊपर बार है, ठीक है। तो इसका मतलब है ये कोई आम से एलिमेंट नहीं है, ये कोई स्पेशल एलिमेंट है। किस तरह के हैं ये? ऐसे एलिमेंट हैं with the set of all integers, ठीक है। सेट ऑफ ऑल इंटीजर्स को ये शो करते हैं, मतलब कि जितने भी सेट ऑफ इंटीजर्स हैं वो सब के सब ये सिर्फ इतना सेट शो करता है। वो कैसे करता है, ठीक है, अब वो बाद में बात करते हैं हम, ठीक है। फिर से पढ़ लेते हैं। लेट जी हमारे पास कोई सा सेट है specific, be the set of all integers, integers का, तमाम इंटीजर्स का ये सेट है, कॉन्ग्रुएंट टू Modulo 5। तो स्टूडेंट्स ये आपके लिए एक नई चीज है जिसको मैंने हाईलाइट करके यहाँ पे लिखा है, कॉन्ग्रुएंट टू Modulo 5। अब Modulo 5 का से क्या मुराद है? अब Modulo 5 का कॉन्सेप्ट आप इस तरह से समझ लें कि मिसाल के तौर पर हमारे पास घड़ी है, घड़ी में हमारे पास 12 तक होते हैं ना डिजिट्स, 1 2 3, 1 से लेकर अप टू 12 तक होते हैं। तो हम हर 12 के बाद अगले घंटे को हम ऐसे तो नहीं कहते 13 14 15, फिर से शुरू हो जाता है 1 2 3, भी काउंटिंग फिर से स्टार्ट हो जाती है। तो मोडुलो का कंसेप्ट भी वहीं से निकला है, ठीक है। तो अब इसको किस तरह से सॉल्व किया जाए तो ये हम आगे चल के देखते हैं सॉल्यूशन में, ठीक है। वो कह रहा है स्टेटमेंट में कि जी हमारे पास कोई सा सेट ऑफ ऑल इंटीजर्स का कोई सा सेट उसने गिवन दे दिया है और कॉन्ग्रुएंट टू Modulo 5 है, ठीक है। शो क्या करना है, अब जो ये सेट जी है वो ग्रुप होता है अंडर एडिशन। इस सेट को हमने शो करना है ये ग्रुप है और अंडर एडिशन, ठीक है, अंडर एडिशन में बात हो रही है। तो मैंने स्टूडेंट्स आपको पिछले लेक्चर में जिस तरह से मैंने कैलेज टेबल बनाया था वो अंडर मल्टीप्लिकेशन था, ये अंडर एडिशन है। मैंने उस तरह से एक टेबल सेट कर दिया है। तो अब चलिए हम इसको सोल्व करते हैं कि मोडुलो का कॉन्सेप्ट यहाँ पे किस तरह से अप्लाई होगा।
अब देखें हम अंडर एडिशन है तो सिंपली पहले हम डिजिट्स को, नंबर्स को ऐड करते हैं। हमारे पास जो एलिमेंट्स हैं, ज़ीरो में ज़ीरो ऐड करें, आइडेंटिटी है तो ज़ीरो ही रहेगा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ऊपर बार भी आ जाएगी क्योंकि हमारे पास जो एलिमेंट्स गिवन थे उसमें भी इस तरह से बार लगी है, क्योंकि ये स्पेशल किस्म के एलिमेंट्स हैं, ये कोई सिंपल नहीं है, ठीक है। और फिर ज़ीरो प्लस वन करें तो वन ही आ जाएगा, ज़ीरो प्लस टू करें टू ही रहेगा, ज़ीरो प्लस थ्री करें थ्री ही रहेगा, और ज़ीरो प्लस फोर करें तो फोर ही रहेगा। अब नेक्स्ट चलते हैं हमारे पास वन की बारी। वन प्लस ज़ीरो करें तो वन रहेगा हमारे पास, वन प्लस वन करें तो टू आ जाएगा, वन प्लस टू करते हैं तो हमें थ्री मिलता है, वन प्लस थ्री करते हैं तो फोर मिलता है, अब वन प्लस फोर करते हैं तो फाइव आता है। यहाँ से अब आप लोग का स्टूडेंट कंसेप्ट शुरू होता है मोडुलो का। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि इसकी मिसाल हमने घड़ी की सुइयों की तरह ली है, सॉरी घड़ी में जो डिजिट होते हैं वॉच के अंदर, उस तरह से इसकी एग्जाम्पल है कि हम हर ट्वेल्व के बाद अगले जो घंटे को हम वन टू फिर से स्टार्ट करते हैं, हम थर्टीन फोर्टीन नहीं कहते। तो स्टूडेंट्स ये Modulo 5 है। फाइव से मुराद है कि अब यहाँ पे वन प्लस फोर किया तो फाइव आया, हम फाइव नहीं लिखेंगे, हम फिर से शुरू से काउंटिंग शुरू कर देंगे। शुरू से कहाँ से करेंगे, जो हमारे एलिमेंट्स हमें गिवन थे, जीरो से शुरू थे, जीरो वन टू, यहाँ से स्टार्ट कर देंगे। अब किस तरह से शुरू करेंगे, अब आप वो देखें कि फॉर एग्जांपल हमने क्या किया, वन प्लस फोर फाइव होता है, तो हमने फाइव को डिवाइड करना है फाइव पे। फाइव पे क्यों करना है, क्योंकि Modulo 5 है, ठीक है। और अंदर फाइव से क्यों कर रहे हैं, क्योंकि वन प्लस फोर किया तो फाइव आता है हमारे पास। अब फाइव को हम फाइव पे डिवाइड करते हैं तो फाइव वन द फाइव, ठीक है। तो हमारे पास रिमाइंडर क्या हुआ, जीरो आ गया हमारे पास रिमाइंडर। तो यहाँ पे फिर हमने रिमाइंडर्स लिखने हैं, किस तरह से लिखने हैं आगे आप मजीद मैं करवाती हूँ तो और क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पे हमने लिख दिया जीरो, फिर से शुरू होगी ना काउंटिंग, फाइव नहीं लिखेंगे हम, ठीक है, रिमाइंडर लिख दिया। अब इसी तरह देखें, आगे देखें मजीद क्लियर हो जाएगा। टू प्लस जीरो अगर हम करें तो टू ही रहेगा हमारे पास। टू प्लस वन करते हैं तो थ्री आता है, टू प्लस टू करते हैं फोर आता है, टू प्लस थ्री करते हैं तो फाइव आता है। तो फाइव का तो हमें पता है, जीरो लिख दिया हमने, ठीक, अभी हमने करके भी देखा। अब ये देखें, टू प्लस फोर करें, टू प्लस फोर हमारे पास कितना होता है, सिक्स। अगर इस सिक्स को हम इधर से आपको क्लियर हो जाएगा, सिक्स को हम फाइव पे डिवाइड करते हैं तो फाइव वन ज़ा फाइव, जो हमारे पास रिमाइंडर आया वो हमारे पास वन है। तो इस तरह हमने यहाँ पे रिमाइंडर लिखना होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो हमने यहाँ पे वन लिख दिया। अब हमारे पास नेक्स्ट चलते हैं, थ्री है, थ्री प्लस जीरो करें तो थ्री ही रहेगा, three plus one four, three plus two five, और फाइव का हमने किया है जीरो आता है रिमाइंडर। थ्री प्लस थ्री सिक्स और सिक्स रिमाइंडर अगर फाइव पे डिवाइड करें तो वन होता है। थ्री प्लस फोर करें तो हमें पता है फिर रिमाइंडर सिमिलरली आप लोग करके चेक कर सकते हैं। थ्री प्लस फोर करते हैं तो हमारे पास रिमाइंडर टू आता है। फोर प्लस जीरो फोर रहेगा, फोर प्लस वन फाइव और रिमाइंडर जीरो, ये हमने किया भी हुआ है। Four plus two six remainder one, one लिख दिया। फोर प्लस थ्री ठीक है सेवन हो जाएंगे और रिमाइंडर हमारे पास टू, फोर प्लस फोर और रिमाइंडर थ्री आ जाएगा। ठीक हो गया। तो स्टूडेंट्स ये था हमारे पास मोडुलो का कॉन्सेप्ट, ठीक है। इस तरह ये हमारे हमने Modulo 5 किया। सिमिलर इसी, इसी पैटर्न पे हमारे पास काफ़ी सारी एग्जांपल्स और भी हो सकती हैं, उसमें मोडुलो कुछ भी कह सकता है, सेवन एट नाइन व्हाट एवर। तो आपने इस चीज़ से घबराना नहीं है, जस्ट इसी चीज़ को फॉलो करना है। जो भी मोडुलो होगा उसके अकॉर्डिंग हमने टेबल्स को लिख देना है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये देखें फिर से वही बात कि हमने तो शो करना था क्या ये अंडर एडिशन ग्रुप है या नहीं है। तो फिर से पिछला कॉन्सेप्ट जो हमने पिछले लेक्चर में बात की थी अपने, ये कैलेस टेबल सम ऑथर्स कहते हैं ये बना देना ही काफ़ी होता है ग्रुप को शो करने के लिए। वो किस तरह से, अब देखें यहाँ पे जो हमारे पास ग्रुप के एलिमेंट थे, ठीक है, उसके अलावा कोई भी एलिमेंट नहीं आ रहा, जो ग्रुप में थे वही रिपीट हो रहे हैं ना, ठीक है, तो कुछ एक्स्ट्रा तो नहीं है ना इसमें। तो ये इसमें आइडेंटिटी भी है, अगर देखा जाए आइडेंटिटी की बात की जाए तो अंडर एडिशन आइडेंटिटी भी इसमें पाई जा रही है, एग्जिस्ट कर रही है। तो हम कह देते हैं कि द अबव टेबल शोज, लिख दें बेहतर है, तो इतना भी सिंपल भी कह सकते हैं। हेंस जो हमने सेट का नाम दिया है वो ऑलरेडी गिवन था, हेंस जी जो है अंडर एडिशन क्या है, बी आ ग्रुप है। तो स्टूडेंट्स इसको ऑल्टरनेटिव वे से भी हम कर सकते हैं, जिस तरह से मैंने आपको पहले करवाया। मज़ीद हम कहें कि क्लोजर लॉ सेटिस्फाई है, फिर एसोसिएटिव लॉ, आइडेंटिटी और इनवर्स, इस तरह से वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी स्टूडेंट्स। तो ये चूँकि मोडुलो एक न्यू कॉन्सेप्ट था आप लोगों के लिए, लेक्चर लंबा ना हो जाए इसलिए मैंने सिर्फ अभी इतना ही करवाया। तो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में हम अब इससे आगे भी बात करेंगे कि इसको और मज़ीद किस तरह से प्रूफ किया जा सकता है थ्रू।
वो ग्रुप के एक्सियम्स, ठीक है। तो हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे आगे, इसकी और एग्जांपल्स मैं आप लोगों को दूंगी तो मज़ीद क्लियर हो जाएगा। अल्लाह हाफिज़।